गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैं आपको आज यहाँ इस वीडियो में आरोह भाग एक से कबीर के पद, जो मैंने पहली वीडियो में आपको व्याख्या करवाई थी, आज यहाँ पर मैं आपको प्रश्न समझा रही हूँ। क्वेश्चन नंबर एक, कबीर की दृष्टि में ईश्वर एक है, इसके समर्थन में उन्होंने क्या तर्क दिए? कबीर की दृष्टि में ईश्वर एक है। अपने इस मत के समर्थन में उन्होंने अनेक तर्क दिए। सबके लिए एक जल, एक वायु और एक ज्योति है। संसार के सभी प्राणियों में एक ही ईश्वर व्याप्त है। जिस प्रकार लकड़ी में आग समाई रहती है, उसी प्रकार परमात्मा भी संपूर्ण संसार में समाया रहता है। क्वेश्चन नंबर दो, मानव शरीर का निर्माण किन पाँच तत्वों से मिलकर बना है? मानव शरीर का निर्माण वायु, अग्नि, जल, भू यानी भूमि, आकाश, इन पाँच तत्वों से मिलकर बना है। क्वेश्चन नंबर तीन, जैसे बाढ़ी काष्ठ ही काटे, अग्नि न काटे कोई, सब घटी अंतर तू ही व्यापक, धरे स्वरूपे सोई। इसके आधार पर बताइए कि कबीर की दृष्टि में ईश्वर का क्या स्वरूप है। इन पंक्तियों के आधार पर हम कह सकते हैं कि कबीर की दृष्टि में ईश्वर सर्वव्यापक है। जिस प्रकार लकड़ी में अग्नि समाई रहती है, वैसे ही परमात्मा भी सारे संसार में व्याप्त है। संसार के सभी जीवों में विभिन्न आकार में वही परम तत्व स्वरूप धारण किए हुए है। कबीर की दृष्टि में ईश्वर अघाट्य, अमर, अजर और सर्वव्यापक है। क्वेश्चन नंबर चार, कबीर ने अपने को दीवाना क्यों कहा है? कबीर की दृष्टि ने माया मुक्त संसार और निर्गुण ईश्वर को पहचान लिया है। उन्होंने सभी प्राणियों में उसी निर्गुण तत्व के दर्शन किए हैं। वह ज्योति में ईश्वर सभी प्राणियों में जगमगा रहा है। ईश्वर के इन रहस्यों को जानकर ही वे निडर हो गए हैं। अब उनमें माया संबंधी किसी प्रकार का मोह नहीं रहा और वे अपने को मोह माया से बहुत दूर ले गए हैं, इसलिए वे निडर हो गए हैं। अब वे दीवानों की भांति हर वस्तु और प्राणी में उसी प्रभु के दर्शन करते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, कबीर ने ऐसा क्यों कहा कि संसार बोरा गया है, यानी पागल हो गया है। संत कवि कबीरदास जी कहते हैं, संसार के लोग सच्ची बात सुनने को तैयार नहीं होते। जो सच्ची बात कहते हैं, उनको मारने के लिए दौड़ते हैं और जो झूठी बात पर विश्वास करते हैं, उन्हें वो बड़ा प्यार करते हैं। वे ईश्वर के एक स्वरूप को स्वीकार नहीं करते और उसके झूठे स्वरूप को, यानी पत्थरों और वृक्षों में ढूंढते फिरते हैं। वे बाहरी दिखावे में उस ईश्वर के स्वरूप को देखना चाहते हैं, परंतु अपने हृदय में उसके सच्चे स्वरूप को देख नहीं पा रहे। इन्हीं कारणों से कबीर ने संसार को बोराया कहा गया है। क्वेश्चन नंबर छः, कबीर ने नियम और धर्म का पालन करने वाले लोगों की किन कमियों की ओर संकेत किया है? नियम और धर्म का पालन करने वाले लोग स्नान करके आसन जमा कर बैठ जाते हैं, किंतु आत्मज्ञान न होने के कारण वे पत्थरों और वृक्षों को पूजते हैं। उन्हें यह ज्ञान नहीं है कि ईश्वर कहीं बाहर नहीं है, अपितु उनके हृदय में ही निवास करता है। वे मूर्ति पूजा और ग्रंथों को पढ़ने के कारण अहंकारी बन जाते हैं और जो सार तत्व होता है उसको भूल जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, अज्ञानी गुरुओं की शरण जाने पर शिष्यों की क्या गति होती है? अज्ञानी गुरुओं की शरण में जाने पर गुरु के साथ साथ शिष्य भी इस संसार रूपी सागर में डूब जाते हैं। उन्हें मोह की प्राप्ति न, मोक्ष की प्राप्ति नहीं होती, वो मोह माया बंधन में फंस जाते हैं। वे संसार में भटकते रहते हैं और अंत समय में उनको पछताना पड़ता है। क्वेश्चन नंबर आठ, बाह्याडंबर यानी कि बाहरी दिखावों की अपेक्षा स्वयं को पहचानने की बात किन पंक्तियों में कही गई है, उन्हें अपने शब्दों में लिखिए। यहाँ पर साखियों में पद में लिखा है, आत्म मारी पखानी पूजे, उनमें कछु नहीं ज्ञाना। साखी शब्दी गावत भूले, आत्म खबरी न जाना। आपस में दो लर लर मुए, मरम न काहू जाना। ये पंक्तियाँ हैं और इनका अर्थ है, कबीर ने इन पंक्तियों में बताया कि मनुष्य को पत्थर व पेड़ पूजने, तिलक लगाने, बाह्य दिखावों को त्याग कर मन से ईश्वर का स्मरण करना चाहिए। ईश्वर केवल साखियों व शब्दों के पढ़ने मात्र से नहीं आता, अपने हृदय में सच्चे मन से झांक कर ही परमात्मा की अनुभूति होती है। सभी जातियों के लोग एक ही ईश्वर का में सभी सभी जातियों में के लोगों में ईश्वर निवास है, इसलिए आपसी झगड़े व भेदभाव को त्याग कर आत्म तत्व को पहचानना चाहिए। इस ये कविता के जो मैंने पद के प्रश्न करवाए हैं, ये अपनी पुस्तक में, अभ्यास पुस्तिका में लिखेंगे और इनको याद करेंगे।